गाइस काफ़ी आसान क्वेश्चन है, आप एक एक ऑप्शन को इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं। जैसे हमें हम हमें क्या कहा गया है, पहले में दिया गया है बोल्ट एम्पियर, बोल्ट मतलब वी हो गया, एम्पियर मतलब आई हो गया। तो P equals to I भी होता है, ये पावर के बराबर होता है। इसका मतलब कि पहला यूनिट, पहला जो आपको दिया गया है यूनिट, वो पावर की यूनिट है और हमसे यही पूछा गया है, तो ये ऑप्शन करेक्ट हो गया। लेकिन हम बाकी भी ऑप्शंस इन्वेस्टिगेट कर लेते हैं, ज़रूरी नहीं है कि ये चारों पावर में हमें ऐसे पूछा जाएगा। Kilo watt hour, kilo watt hour क्या है? किलो वाट होता है पावर की यूनिट होती है और आर मतलब टाइम की यूनिट, और पी इंटू टी होता है एच, हीट एनर्जी। और जो ये हीट एनर्जी किलो वाट आवर है, ये कॉमर्शियल यूनिट है इलेक्ट्रिक एनर्जी का, ना कि पावर का। मतलब ये ऑप्शन तो नहीं होगा। वाट सेकेंड, वाट मतलब पावर और सेकेंड मतलब टाइम, पी इंटू टी, ये भी हीट हो गया। इसका मतलब ये भी एनर्जी की यूनिट है। और ये कौन सी है? ये एसआई यूनिट है। जूल सेकेंड, जूल आप कह सकते हो डब्लू है इंटू टी, ऐसा कुछ भी कोई भी क्वांटिटी नहीं होती है। इसका मतलब ये फालतू का ऑप्शन डाला गया है। तो आपके ये तीन ऑप्शंस रिजेक्ट हो गए, आप समझ गए कि ये आपके, अ, एनर्जी के यूनिट्स हो गए, चौथे का कोई मतलब नहीं है, है ना। और पहला ऑप्शन आपका करेक्ट हो गया। Thank you guys.